देखिए क्वेश्चन है डेफिनेट इंटीग्रल का, क्या क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। If a less than b then a to b mod of x minus a plus mod of x minus b dx. दो तीन तरीके हैं इसको करने के। नंबर वन कि पूरा ए बी के मेथड के साथ करें। नंबर टू कि हम ए बी की वैल्यू ले लें, बहुत जल्दी हो जाएगा। और वैल्यू ऐसी लें जिससे पहले याद रखिए कि ऑप्शन दो मैच ना करें। जैसे अगर आप से मैं बोलूं ए जीरो और बी वन ले लूं या टू ले लूं, तो आप बोलोगे सर इसमें इन दोनों और तीनों के रिजल्ट सेम हो जाएंगे क्योंकि आपने ए जीरो माना है। तो आप एक काम करिए, ए को वन मान लीजिए, बी को टू मान लीजिए। अब वन और टू मानने से पहले आप ऑप्शन देखिए, two minus one, one by two आता अगर ये वैल्यू रखता, यहां रखता तो थ्री बाय टू आता, यहां रखता तो वन आता, और यहां रखता तो निगेटिव आता। याद रखिएगा मॉड फंक्शन का कभी भी कोई रिजल्ट निगेटिव नहीं होता, हमेशा पॉजिटिव होता, तो ये तो कंसीडर ही नहीं करना था। अब बात आती है, जैसे ही आपने इस क्वेश्चन को ऐसा लिखा one to two mod of a की वैल्यू डाल दीजिए प्लस, अब मैं अलग अलग करके लिख रहा हूं जिससे कि आपको one to two mod x minus two d x. अब क्या होता है, मॉड फंक्शन को उसके नेचर के हिसाब से ओपन करते हैं। जैसे इसका nature mod x minus one का x minus one होगा अगर x greater than equal to one हो, और माइनस एक्स माइनस वन होगा जब x less than one हो। And similarly x minus two का जो नेचर है x minus two होगा अगर x greater than equal to two हो, और माइनस एक्स माइनस टू होगा अगर x less than two हो। तो और एक तरीका होता है, बीच की कोई वैल्यू रख लो, जैसे आप वन से बड़ी कोई भी वैल्यू रखो तो पॉजिटिव मिलेगा, तो आगे पॉजिटिव लगा दो। वन से टू के बीच की कोई वैल्यू रखो निगेटिव मिलेगा, आगे निगेटिव लगा दो। ये निगेटिव पूरे मॉड के रिजल्ट को पॉजिटिव कर देता है। तो आप यहां पर लिखेंगे one to two x minus one d x. Similarly यहां पे क्योंकि इसका नेचर निगेटिव है तो माइनस लग गया। ये माइनस का मतलब ये नहीं कि आंसर माइनस आएगा, इसके माइनस रिजल्ट को ये पॉजिटिव कर देगा। अब देखिए क्या होगा, आप जब इसको लिखेंगे तो इस वाले पार्ट को जब सॉल्व करेंगे तो मिलेगा x square by two minus x one to two minus x square by two minus two x one to two. अब ए बी में आप थोड़ा उलझे रहते हैं, इसमें बड़ा आराम से कर लेंगे आप। अब देखिए टू रखा तो four by two, two, two minus two हो गया जीरो, माइनस वन रखा तो one by two minus one, यानी ये रिजल्ट मिल गया आपको एक तरह से प्लस का वन बाय टू। अब इस वाले रिजल्ट पे आते हैं, टू रखा, four by two two minus four minus one रखा तो कितना जाएगा one by two minus two. Solve करोगे तो ये मिलेगा माइनस टू और ये मिलेगा minus minus plus three by two, यानी overall minus one by two और ये माइनस को प्लस कर देगा तो one by two, one by two plus one by two कितना वन। अब आपने ए बी की वैल्यू पहले ही लिख के देख लिया था कि वन कौन दे रहा है, तो वन ये दे रहा है, तो ये करेक्ट इसका आंसर हुआ। अब आप जब डिटेल में पढ़ोगे तो ऑब्वियसली बहुत सारी चीजें और क्लियर करवा पाऊंगा, पर ये शॉर्ट तरीके में आपको बता रहा हूं कि क्वेश्चन देख के क्या थॉट आना चाहिए।